Hello guys, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज इस वीडियो में बताएंगे आपका जो सोलर का बहुत सारा कैलकुलेशन करना पड़ता है वो हम लोग कैसे एक इजी एक फार्मूला से आपको मेजरमेंट कर सकते हैं। दोस्तों हम लोग सभी लोग जो सोलर में इंटरेस्टेड है और जो लोग थोड़ा बहुत इलेक्ट्रॉनिक्स में ज्ञान रखते हैं वो जानते ही होंगे कि P equal to V into I जो फार्मूला है, यानी कि P का मतलब है, होता है वाट, V का मतलब होता है voltage और I का मतलब होता है एम्पियर। दोस्तों ये फार्मूला लगा के आपका कोई भी चीज का voltage निकालना हो, एम्पियर निकालना हो और वाटेज निकालना हो, वो इस फार्मूला से ही पता चल जाएगा। दोस्तों आज इस वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे स्टेप बाय स्टेप इसको इस्तेमाल करके आपका जो ये जो सारा का सारा जो चीज वो निकाल सकते हैं।
दोस्तों हम लोग आ चुके हैं हमारा सीट पे और इधर हम लोग पहले इसका जो फार्मूला है उधर हम लोग लिख लेते हैं। तो हमारा फार्मूला है P equal to P into I, ये है हमारा मेन फार्मूला। तो इसके बाद हमारा फुल फॉर्म लिख लेते हैं, आपको इजीली मालूम चल जाएगा। दोस्तों P का मतलब होता है पावर और V का जो मतलब होता है वो है volt, यानी कि आप voltage भी कह सकते हैं, और I का मतलब होता है एम्पियर। तो पावर को अल्टरनेटिवली आप वाट भी कह सकते हैं, यानी कि आपको आप जब वाट करते हैं कोई बल्ब को हंड्रेड वाट दो सौ वाट, वही है वो इसका वाट, यानी कि पावर का मतलब होता है वाट। तो हम लोग जब voltage और एम्पियर को एक साथ मल्टीप्लाई करते हैं तब हम लोगों को पावर यानी कि वाट निकल के आता है। दोस्तों इधर मैंने अलग-अलग जो कलर है वो इस्तेमाल करके आपको समझाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि दोस्तों कलर में आपको थोड़ा सा इजीली अंडरस्टैंड होगा इसको समझने में। तो यही है हमारा मेन फार्मूला।
दोस्तों वाटेज हम लोग सभी लोग देखते होंगे कि बल्ब में 100 वाट 200 वाट ऐसे करके कुछ लिखा हुआ होता है। तो ये जो वाट ये कैसे निकल के आता है एक एग्जाम्पल करके आपको दिखाता हूँ।
तो दोस्तों पहले हम लोग क्या निकालेंगे, P को, यानी कि P का मतलब होता है वाट, यानी कि वाट निकालेंगे, ठीक है। तो वाट निकालने के लिए हम लोगों को voltage और एम्पियर जो है तो उसको पता होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों voltage और एम्पियर को मल्टीप्लाई करके हमारा पावर निकल के आता है, ठीक है। तो सपोज मान लीजिए हमारा एक बैटरी का volt इधर शो कर रहा हूँ वो है ट्वेल्व volt, ठीक है। तो V equal to कितना मिला, ट्वेल्व। तो दूसरी बात जो आता है कि एम्पियर, तो हमारा जो एम्पियर है वो टू एम्पियर, कोई भी आपका बल्ब हो फैन हो टू एम्पियर कंज्यूम कर रहा है आपका डीसी सिस्टम में, तो उसको कितना वाट होगा उस फैन और लाइट का, तो ये मल्टीप्लाई करेंगे सिंपल, तो ट्वेल्व इंटू टू, तो ये जो मल्टीप्लाई करके यानी कि गुणन करके आपको जितना मिलेगा तो उतना होगा इसका वाट, तो ट्वेंटी फोर वाट।
ये जो प्रॉब्लम है आप समझ गए होंगे। दोस्तों सेकंड टॉपिक पे चलते हैं। दोस्तों सेकंड टॉपिक में है आप कोई भी चीज का जो voltage रिक्वायरमेंट है वो कैसे फुलफिल कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों आपको जो, जो चीज आपको चलाना चाहिए वो कैस, किस voltage में फुल और मैक्सिमम परफॉर्मेंस देगा वो इस कैलकुलेशन में आपको पता चल जाएगा।
तो सपोज मान लो आपके पास एक बल्ब है और आप उसका पावर जानते हैं, यानी कि आप बल्ब का पावर सपोज मान लीजिए हंड्रेड वाट, तो आपको इसका निकालना है voltage, यानी कि voltage कितना है। और आपने मल्टीमीटर से आपका जो बल्ब का एम्पियर कंज्यूम है वो अभी चेक कर लिया, उसका एम्पियर सपोज आपको मिल मिल गया होगा टू एम्पियर, ठीक है। तो हम लोग वो ऊपर का जो फार्मूला है वही बिठाएंगे। तो P का वैल्यू है हंड्रेड और हम लोग भी नहीं जानते, और I का वैल्यू है टू एम्पियर, ठीक है। तो इसको सिंप्लीफाई करने के लिए हम लोग वाट के जो जगह में V लिखेंगे, ठीक है। तो V equal to क्या होगा, जो पावर है, पावर का वैल्यू हंड्रेड है, उसके नीचे दो लिखेंगे, ठीक है। तो दो से इसको भाग कर देंगे तो हमारा जो voltage है वो निकल के आ जाएगा। तो hundred by two equal to fifty volt. तो ये फिफ्टी volt से और टू एम्पियर से ये जो बल्ब है फुल्ली ग्लो होना स्टार्ट हो जाएगा, फुल इसका परफॉर्मेंस मिलेगा। दोस्तों इसको सिंप्लीफाई करके हम लोग फार्मूला को लिखते हैं। तो जिसका इस कैलकुलेशन अच्छा नहीं लगा वो सिंपली इस फार्मूला को याद रखिए, voltage equal to watt by ampere. ये जो मार्क कर दिया मैंने, इसको पुट करेगा तो आपको जो फार्मूला में जो volt है वो निकल के आ जाएगा, ठीक है।
तो आप लोग समझ गए होंगे कि कैसे voltage निकलता है हम लोग इस फार्मूला से। दोस्तों आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं कहीं भी, तो आ, आपको आसानी होगा आपको कैलकुलेशन करने में। दोस्तों थर्ड टॉपिक पर चलते हैं कि हमारा जो एम्पियर कैसे निकलता है। तो डीसी हो और एसी हो, हम लोगों को एम्पियर जो सोलर में चाहिए वो ये मेन टॉपिक है।
तो थर्ड नंबर पे जो है वो है हमारा एम्पियर कैलकुलेशन। तो हम लोग एम्पियर कैसे निकालेंगे, कोई भी हमारा अप्लायंस हो, बल्ब हो, फैन हो, कोई भी अप्लायंस में एम्पियर कैसे निकालेंगे। तो आपके पास मान लो कि कोई भी फ़ैन है, ठीक है, तो फ़ैन का पावर बेसिकली होता है कि सिक्सटी वाट के आसपास होता है। तो आपके पास फ़ैन है, तो इस फ़ैन का आप वाट जानते हैं और उसका भी voltage भी आप लोग जानते हैं कि फ़ैन का voltage कितना है। तो मैंने सपोज voltage मान लिया है ट्वेंटी फोर volt, ठीक है। अब डीसी और ट्वेंटी फोर volt में तो इसका एम्पियर कितना कंज्यूम करेगा, यानी कि ट्वेंटी फोर में आपका जो इस सिक्सटी वाट का फ़ैन कितना कंज्यूम करेगा, तो I equal to कितना होगा। तो हम लोग मेन जो फार्मूला है वह उधर ही बैठाएंगे। तो P equal to sixty, V equal to twenty four और आई हम लोग नहीं जानते तो वाट। तो इसको हम लोग सिंप्लीफाई करने के लिए क्या आई लिख आई लिखेंगे, ठीक है। तो I equal to क्या होगा, जो पावर का वैल्यू है वही सेम फार्मूला है, sixty divided by twenty four. तो इसको हम लोग कैलकुलेटर में मारेंगे तो क्या आएगा, sixty by twenty four equal to two point five ampere. तो ये जो सिक्सटी वाट का फ़ैन है ये ट्वेंटी फोर में volt में जब आप कनेक्ट करेंगे तो टू पॉइंट फाइव एम्पियर आपको कंज्यूम करेगा।
तो ये भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। तो डायरेक्ट एम्पियर जो आप जो निकलना चाहते हैं कोई भी, तो ampere equal to watt divided by voltage, ठीक है, ये आप नोट करके रखिए।
समझ गए होंगे कि कैसे एम्पियर निकलता है इस फॉर्मूला से। दोस्तों जो जो लोग नया नया solar system को परचेस करने जाएगा और सिस्टम लगाने के सोच रहे हैं तो वो इस फॉर्मूला को नोट करके रखिए। आपको जो हेल्प होगा कि आपको इन्वर्टर कैसे लेना है, आपको लोड कैसे चलाना है, ये जो फॉर्मूला है इधर से आपको पता चल जाएगा। दोस्तों जो जो लोग ऑलरेडी सिस्टम इंस्टॉल कर चुका है तो उसके लिए भी बहुत बहुत सारा हेल्प होगा कि उसको सिस्टम कैसे अपग्रेड किया जाए, इस्तेमाल करके आपका जो सोलर का जो सिस्टम है उसको आप बेहतर कर सकते हो। दोस्तों वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।